आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Gk classes 1972 और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं विद्या संबल Guest faculty से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये आप देखिए, ये नोडल कॉलेज है राजकीय कन्या महाविद्यालय किशनपोल जयपुर। ये नोडल कॉलेज है और इस नोडल कॉलेज के अधीन जो है ये तीन रासेस महाविद्यालय आते हैं। ये आप देखिए, पहला है राजकीय कन्या महाविद्यालय आमेर जयपुर, इसमें ये सात विषयों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। दूसरा रासेस महाविद्यालय है राजकीय कन्या महाविद्यालय गणगौरी बाजार जयपुर, तो इसके अंदर कला संकाय के अंदर ये जो विषय हैं इनके लिए, और इसके अलावा विज्ञान संकाय है इसमें इन विषयों के लिए, यानी टोटल ये जो पाँच और तीन आठ विषय हैं इनके लिए विज्ञापन जारी किया गया है। और फिर इसके बाद में राजकीय कन्या महाविद्यालय विद्याधर नगर जयपुर, इसमें कला संकाय में एक विषय के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, ठीक है। और नोडल महाविद्यालय है राजकीय कन्या महाविद्यालय किशनपोल जयपुर, ठीक है। अब इसमें आपको ये शिकायत रहती है कि सर आप वीडियो लेट अपलोड करते हैं, लास्ट तारीख जो है नज़दीक होती है, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। अब आप देखिए, इसमें आवेदन की लास्ट डेट मांगी गई है 12 मार्च 2024 साय तीन बजे तक, और ये विज्ञापन आज के अखबार का है, लेकिन इसमें डेट दे रखी है विज्ञापन जारी होने की 7 मार्च 2024। अब आप सोचिए, विज्ञापन पर डेट दे रखी है 7 मार्च 2024 और ये विज्ञापन जारी हुआ है आज के दैनिक भास्कर के अंदर। इसमें आपके सामने पूरा सबूत, मैं जिस दिन अखबार में विज्ञापन आता है उसी दिन आपके लिए वीडियो बनाता हूं, लेकिन अब जो है अगर कॉलेज वाले जो है वो बैक डेट से विज्ञापन प्रकाशित करवाते हैं तो इसमें मैं क्या कर सकता हूं बताइए आप, ठीक है। तो इनके अंदर जो है बाकी जो बातें हैं वो मैं सारे विज्ञापनों की आपको एक साथ ही बता दूंगा। ये भी आज के दैनिक भास्कर के अंदर प्रकाशित हुआ है, लेकिन इस पर भी आप देख सकते हैं प्रकाशन की जो डेट है वो सात तीन दो हज़ार चौबीस लिखी हुई है, तो दो दिन तो वैसे ही बैक हो गए, ठीक है। अब इस महाविद्यालय में जो है राजकीय कन्या महाविद्यालय चाकसू जयपुर ग्रामीण, इसके द्वारा जो है ये विज्ञापन जारी किया गया है। तो इसमें आप देख सकते हैं कौन कौन से विषय हैं। इसमें इतिहास एवं समाजशास्त्र, इन विषयों के लिए आवेदन की लास्ट डेट है 12 मार्च 2024 साय तीन बजे तक, ठीक है। तो इसमें आवेदन आपको प्राचार्य राजकीय कन्या महाविद्यालय चाकसू के अंदर जमा कराना है। अब बाकी जो बेसिक बातें हैं वो सबकी एक साथ बता दूंगा। ये भी आज की डेट का विज्ञापन है, लेकिन देखिए विज्ञापन के ऊपर तारीख जो लिखी हुई है वो सात मार्च लिखी हुई है। अब ये राजकीय महाविद्यालय जयपुर के द्वारा विज्ञापन जारी किया गया है, ठीक है। तो इस महाविद्यालय के अधीन आप देख सकते हैं ये जो महाविद्यालय आते हैं इनके लिए विज्ञापन जारी किया गया है।
पहला राजकीय मूक बधिर महाविद्यालय जयपुर समाजशास्त्र, फिर राजकीय महाविद्यालय कोट खावदा, इसमें ये विषय हैं सारे। फिर तीसरा है राजकीय महाविद्यालय जामडोली, इसमें लोक प्रशासन और भूगोल है। फिर है एपीजे अब्दुल कलाम राजकीय कन्या महाविद्यालय गंगापोल, इसमें ये विषय हैं, ठीक है। इसके बाद में ज्योतिबा फुले राजकीय महाविद्यालय जयसिंहपुरा खोर, इसके अंदर ये विषय हैं, ठीक है। ये नोडल महाविद्यालय के अधीन पांच जो है रासेस महाविद्यालय हैं और नोडल महाविद्यालय का नाम है राजकीय महाविद्यालय जयपुर। तो आपको फॉर्म जो जमा कराना है वो यहाँ कराना है। अगला जो महाविद्यालय है ये आप देखिए आज के दैनिक भास्कर के अंदर प्रकाशित हुआ है और लेकिन विज्ञापन की जो डेट दे रखी है इसमें भी सात मार्च 2024 दे रखी है। सारे जो विज्ञापन है वो बैक डेट में प्रकाशित किए जा रहे हैं, ठीक है। तो इसमें भी आवेदन की जो लास्ट डेट है वो आप देख सकते हैं तेरह मार्च 2024 साढ़े तीन बजे तक है, ठीक है। अब इसमें देखिए आप राजकीय कन्या महाविद्यालय अटरू, इसमें तो हिंदी साहित्य, राजनीति विज्ञान, भूगोल, गृह विज्ञान, समाजशास्त्र, अंग्रेजी साहित्य और अर्थशास्त्र के लिए ये विज्ञापन जारी किया गया है। नोडल महाविद्यालय का नाम है प्राचार्य राजकीय महाविद्यालय अटरू। यहाँ पर आपको आवेदन फॉर्म जमा कराने हैं। अगला जो ये विज्ञापन है ये आप देखिए, ये आपके सामने है श्री रतनलाल कंवरलाल पाटनी राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय किशनगढ़, ये भी सात मार्च 2024 को जारी किया गया है, ठीक है। लेकिन ये अखबार में आज की डेट के अंदर आया हुआ है और इसमें आवेदन की जो लास्ट डेट है वो आप देखिए बारह मार्च बारह मार्च 2024 सायंकाल तीन बजे तक है। तो इसमें ये जो प्राचार्य राजकीय कन्या महाविद्यालय किशनगढ़ नया पुस्तकालय भवन, यहाँ पर जो है आपको आवेदन फॉर्म जमा कराने हैं और किन किन विषयों के लिए आवेदन फॉर्म आमंत्रित किए गए हैं वो भी इसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। ये आप देखिए इसमें ये विषय हैं सात, इनके लिए विज्ञापन जारी किया गया है। फिर अगला जो विज्ञापन है ये आप देखिए, ये है राजकीय महाविद्यालय केकड़ी, ठीक है। इसके द्वारा भी ये सात मार्च को विज्ञापन जो है वो जारी किया गया, लेकिन अखबार में आज आया है ये विज्ञापन और इसमें आवेदन की लास्ट डेट है बारह मार्च 2024 साय पाँच बजे। तो इसमें आप बाई हैंड चाहें तो जमा करा सकते हैं। तो इसमें देखिए ये नोडल महाविद्यालय, इसमें कौन कौन से राजशेष महाविद्यालयों के लिए विज्ञापन जारी किया गया? पाँच, चार राजशेष महाविद्यालय, राजकीय महाविद्यालय सावर जिला केकड़ी, इसमें ये विषय हैं। राजकीय महाविद्यालय टांटोटी जिला केकड़ी, इसमें ये विषय हैं। राजकीय महाविद्यालय कादेड़ा जिला केकड़ी, इसमें ये विषय हैं। और इसके बाद में अगला चौथा जो महाविद्यालय है ये आप देखिए, ये राजकीय कृषि महाविद्यालय केकड़ी, इसके अंदर ये जो है एग्रीकल्चर से रिलेटेड विषय है, ठीक है।
तो ये सारे विज्ञापन आ गए। अब मैं आपको बेसिक बेसिक बातें बता देता हूँ। देखिए, आयुक्तालय ने तो ये कहा है कि तेरह मार्च से अध्यापन कार्य प्रारंभ हो जाना चाहिए, लेकिन प्रिंसिपल जो है वो भी अपनी तानाशाही कर रहे हैं। विज्ञापनों के अंदर कई कई विज्ञापनों में तेरह मार्च तो आवेदन की लास्ट डेट दे रखी है, तो आप सोचिए कि वो भी अध्यापन कार्य तेरह मार्च से कैसे करा सकते हैं। ठीक है, तो इसमें आपको ऑफलाइन आवेदन करना है। आवेदन फॉर्म आप चाहे तो इस महाविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं जिसमें आप अप्लाई कर रहे हैं, या आप चाहे तो हमारा टेलीग्राम चैनल है Gk classes 1972, उसको सब्सक्राइब कीजिएगा, वहाँ पर पीडीएफ के रूप में आवेदन फॉर्म आपको मिल जाएगा। ठीक है, अब इसमें जो सिलेक्शन प्रक्रिया है वो कैसे आ, क्या होगा, तो इसमें न कोई एग्जाम होगी न कोई इंटरव्यू होगा, आपके एपीआई स्कोर के आधार पर आपका जो है सिलेक्शन किया जाएगा। इसमें जो मासिक मानदेय दिया जाएगा आठ सौ रुपये प्रति कालांश आपको प्रदान किए जाएंगे और एक सप्ताह में अधिकतम चौदह कालांश से ज़्यादा आपको प्रदान नहीं किए जाएंगे। तो इसमें मानदेय मासिक आधार पर नहीं प्रदान किया जाएगा, बल्कि आपके पचास कालांश पूरे होने के बाद में मानदेय प्रदान किया जाएगा। तो पचास कालांश जैसे आपके पूरे होंगे वैसे ही आपको चालीस हज़ार रुपये जो है मासिक मानदेय प्रदान कर दिया जाएगा। ठीक है, अब इसके अंदर आपको सिर्फ सेकेंड सेमेस्टर के लिए रखा जा रहा है, तो और कोई क्लास नहीं आएगी, सिर्फ एक ही क्लास आएगी। अब इसमें कब तक रखा जाएगा, या तो सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा प्रारंभ होने के पहले तक रखा जाएगा या सेकंड सेमेस्टर का सिलेबस पूरा होने के पहले तक रखा जाएगा। दोनों में जब भी जो भी अवधि पहले पूरी हो जाएगी तभी आपको पद से हटा दिया जाएगा। बाकी पद से तो कभी भी हटाया जा सकता है क्योंकि ये टेम्परेरी व्यवस्था है। इसमें आपके महाविद्यालय में अगर आपके सब्जेक्ट के स्थान पर कोई परमानेंट फैकल्टी आ जाएगी तो भी आपको पद से हटा दिया जाएगा, या फिर कोई डेपुटेशन पर आपके विषय में फैकल्टी आ जाएगी तो भी आपको पद से हटा दिया जाएगा। तो आप जो है आवेदन फॉर्म को पूरी तरह से फिलअप करेंगे, उसके साथ में अपने सारे एकेडमिक जो डॉक्यूमेंट्स हैं, मार्कशीट वगैरह है, प्रमाण पत्र वगैरह है, डिग्री है, वो सारे जो है उनकी सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी लगाएंगे। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है उनकी सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी लगाएंगे, रिसर्च पेपर है उनकी सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी लगाएंगे, और ये सारे जो लगा करके आपको जो है बाई हैंड जा करके जमा कराएं तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा क्योंकि समय नहीं है। ठीक है, अब इसमें अप्लाई कौन कर सकता है, देखिए इसमें जिस विषय में आप जो है पचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ में मास्टर डिग्री आपके पास में है तो आप उस विषय में अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ में और क्या होना चाहिए, आप यूजीसी या सीएसआईआर के द्वारा आयोजित नेट क्वालिफाइड होने चाहिए, या फिर जो स्टेट पात्रता परीक्षा होती है सेट या स्लेट वो आप क्वालिफाइड होने चाहिए। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने सिर्फ पीएचडी एमफिल कर रखी है, नेट सेट और स्लेट नहीं कर रखी है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपकी जो पीएचडी है या एमफिल है वो यूजीसी रूल्स दो हज़ार नौ या दो हज़ार सोलह के तहत होनी चाहिए। और ऐसे अभ्यर्थी जिनकी पीएचडी का रजिस्ट्रेशन ग्यारह जुलाई दो हज़ार नौ से पहले का है या जिनकी पीएचडी या एमफिल ग्यारह जुलाई दो हज़ार नौ से पहले की है तो उनको एक प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना पड़ेगा।
और वो प्रमाण पत्र जिस विश्वविद्यालय से उन्होंने पीएचडी एमफिल की है उसका जो कुल सचिव यानी रजिस्ट्रार है या संकाय अध्यक्ष यानी डीन है उसके द्वारा सत्यापित होना चाहिए। तो आप पीएचडी एमफिल बेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। बाकी इसमें सिलेक्शन एपीआई स्कोर के आधार पर होगा, तो जिसके पास में जितनी ज़्यादा डिग्री होगी, ठीक है, उसका उतना ही सिलेक्शन होने की संभावना ज़्यादा होती है। जिस अभ्यर्थी का सिलेक्शन होगा उसको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए महाविद्यालय के द्वारा आमंत्रित किया जाएगा। वहाँ पर आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको फिर एक शपथ पत्र भर करके देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये थी आपके लिए Vidya Sambal guest faculty vacancy से जुड़ी अपडेट। इसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।